दोस्तों, अगर आप लोग भी बिगनर हो और अपने लिए Best Stock चूज करना चाहते हो, क्योंकि देखिए Best Stock बहुत सारे हैं, लेकिन आप अपने लिए किस तरीके से Best Stock चूज कर सकते हो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। आपने लो पी हाई पी को तो सुना है, प्राइस अर्निंग रेशियो की बात कर रहा हूं मैं, उसको ना ध्यान में रख करके हम लोग बात करेंगे कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो एक्चुअल में आप लोगों के लिए वो साबित हो सकती हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी बड़े-बड़े investors की तरफ से फॉलो करी जाती है। इवन बहुत बड़े-बड़े एडवाइज़र जो लाखों रुपए में आपका portfolio you know manage करने के लिए चार्जेस लेते हैं, वो इन स्टेप्स को फॉलो करते हैं। अगर आपको ये चीज़ें फ्री में मिल रही हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा और आप लोगों को पता चल पाएगा कि आप लोग किस तरीके से अपनी इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी चूज करें, जिससे कि अगर आप लोग बिल्कुल बिगनर हैं और बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है stock market के बारे में, तो आप लोग अपने लिए फिर भी Best Stock को चूज कर सकते हैं। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो किसी अच्छे एडवाइजर को जरूर हायर कीजिए या फिर किसी से सलाह लेने की कोशिश जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों मैं हूं रवि, आप सभी का एक बार फिर से हमारे और आपके चैनल पर स्वागत करता हूं। अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है इस तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगी। कुछ और चीजें हैं जो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं वीडियो शुरू करने से पहले। मैंने आप लोगों के लिए एफ एन ओ Trading से एक चैलेंज लिया है जो कि 3 लाख रुपए का है, जिसमें मैं और आप दोनों लोग सीखने की कोशिश करते हैं कि क्योंकि कैपिटल हमने भी लूज किया है, मे बी आपने भी लूज किया होगा। अगर आप Trading करते हो तो मैंने इस Trading जर्नी में अपने आप को एक चैलेंज दिया है आप लोगों के साथ, जो कि 3 लाख का कैपिटल है और कब तक हम सर्वाइव करते हैं मार्केट में, उसके लिए चैनल की लिंक आप लोगों को नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, आप लोगों को ये समझना है कि आप किस तरीके के इन्वेस्टर हो या फिर आप लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हो इक्विटी में तो किस तरीके का गोल है। देखिए, हम इन्वेस्टिंग की बात कर रहे हैं, Trading की बात नहीं कर रहे, इस बात का ध्यान रखिएगा। देखिए, तीन तरीके के investors हैं जो आते हैं इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। सबसे पहले टाइप का इन्वेस्टर होता है कि वो चाहता है कि उसको एक इनकम जनरेट हो अपने इन्वेस्टमेंट से। दूसरा इन्वेस्टर होता है वेल्थ क्रिएट करना चाहता है, लॉन्ग टर्म में वो वेल्थ क्रिएट करना चाहता है। तीसरा इन्वेस्टर होता है कि उसका जो कैपिटल है वो अप्रिशिएट हो, उस पर अच्छे से अच्छा रिटर्न आ सके। इन तीनों टाइप के बारे में बात करता हूं, आप लोग इन तीनों में से कोई भी हो तो इन चीज़ों को फॉलो कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ कि अगर आप लोग इनकम जनरेट करना चाहते हो तो आपको ऐसे स्टॉक्स की तरफ जाना होगा जो आप लोगों को रेगुलर इनकम जनरेट करके दे सके। ऐसे बहुत सारे स्टॉक है दोस्तों, मैं बात करता हूं दो इन्वेस्टर, एक तो आप लोग जा सकते हो ऑयल कंपनीज की तरफ, दूसरा आप लोग जा सकते हो पीएसयूज की तरफ, तीसरा आप लोग जा सकते हो रीट की तरफ। अब रीट के बारे में बहुत डिटेल वीडियो मैंने आप लोगों को दी है कि ये इन्वेस्टिंग किस तरीके से काम करती है, बेस्ट रीट क्या होता है और किस तरीके से ये आप लोगों को रेगुलर इनकम जनरेट कराते हैं। आई बटन में उसके लिंक मिल जाएगी। दूसरे investors होते हैं दोस्तों, अब रुकिए दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि स्टॉक किस तरीके से चूज करना है, क्योंकि वो मेन टॉपिक है इस वीडियो का, ठीक है। मैं आपको ये नहीं बता रहा हूं कि यहाँ चले जाओ वहां चले जाओ, स्टॉक किस तरीके से चूज करना है वो मैं आपको बताऊंगा। दूसरे investors होते हैं जो वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं। अब इनके रिस्क जो होते हैं दोस्तों वो काफ़ी कम होते हैं, वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होते हैं।
वो चाहते हैं कि उनकी रिटायरमेंट में कुछ अच्छा खासा वेल्थ हो उनके पास, you know उनका रिस्क कम हो, और ऐसे इन्वेस्टर्स जनरली 30 से 40 साल के बीच में आते हैं, तो उनके लिए भी आगे है। और तीसरे टाइप के इन्वेस्टर होते हैं जो कि मेरे जैसे इन्वेस्टर होते हैं, वो होते हैं कैपिटल appreciation वाले इन्वेस्टर, यानी कि उनके पास रिस्क लेने की क्षमता ज़्यादा होती है, उनके पास लंबा समय होता है, वो लॉन्ग टर्म के लिए अपना इन्वेस्टमेंट भी करना चाहते हैं, प्लस अच्छे से अच्छा रिटर्न भी क्रिएट करना चाहते हैं। अपने लिए वो स्टॉक किस तरीके से चूज करें। अब मान लीजिए कि मैं एज अ रिस्की इन्वेस्टर हूँ और मैं अपने कैपिटल को ज़्यादा से ज़्यादा काम पे लगा करके ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न क्रिएट करना चाहता हूँ, तो मैं ऐसी कंपनीज को चूज़ करूंगा जो कि अभी स्टार्टअप कंपनीज हैं या फिर ऐसी कंपनीज हैं जिनका वैल्यूएशन कम है, जैसे कि आप लोग लो पीई भी कहते हैं, वैल्यूएशन कम है, जिनकी फ्यूचर की प्लानिंग काफ़ी अच्छी है, जिनकी में ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो सकती है। मान लीजिए कि मैं सोच रहा हूँ कि मेरे पास एक सेक्टर है, टेक्सटाइल सेक्टर है, उसमें कुछ ऐसी कंपनीज हैं जो कि काफ़ी लोअर्ड वैल्यू में है, बट उनके पास एक्सपांड करने की काफ़ी क्षमता है, काफ़ी तेज़ी से एक्सपांड कर रही हैं। तो मैं इस तरह की कंपनीज में अपना इन्वेस्टमेंट बनाऊंगा जिससे कि मेरा कैपिटल अप्रिशिएट हो सके। तो मैंने एक सेक्टर फाइंड कर लिया कि मुझे इस सेक्टर में जाना है। अब दोस्तों मेरा क्या है कि वेल्थ क्रिएट करना है, तो मैं क्या करूंगा कि मैं जाऊंगा कुछ ऐसी कंपनीज के पास जो काफ़ी स्टेबल कंपनीज हो, ब्लू चिप कंपनीज हो। अब वो कंपनीज चाहे किसी भी सेक्टर की हो, बस उनका जो भी मामला है, यानी कि जिस भी तरीके के वो बिजनेस करते हैं, वो बिजनेस उनका काफ़ी स्टेबल होना चाहिए और उनका बिजनेस कम से कम 20 साल पुराना होना चाहिए। दोस्तों अगर इस तरीके के स्टॉक आप चूज करते हैं, मैं पर्टिकुलर किसी स्टॉक का नाम नहीं लेने वाला हूँ, इस, इस बात का ध्यान रखिएगा, वरना आप लोग जाकर के उसी में इन्वेस्ट करोगे। आप लोगों को थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। तो आप इसमें सर्च कर सकते हो कि आपको किन सेक्टर्स में ग्रोथ दिख रही है, ठीक है, कौन सा सेक्टर हमेशा अच्छा रिटर्न निकाल करके देने वाला है, इसमें जाकर के आप लोग अपने लिए Best Stock चूज कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों मैंने इनकम वालों के लिए तो बता ही दिया कि वो किस तरीके से कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर मैं बात करूं कि अपने लिए Best Stock कैसे आइडेंटिफाई करें, ये काफी मामला बन जाता है। देखिए Best Stock आइडेंटिफाई करने के लिए, जैसे कि मैंने अपने लिए चूज कर लिया कि टेक्सटाइल सेक्टर मेरे लिए एक बढ़िया है, मुझे अभी इसमें ग्रोथ दिख रही है और आने वाले 3 से 4 सालों में काफ़ी अच्छा इसमें you know निकलने वाला है, बूम करने वाला है टेक्सटाइल सेक्टर। इसी तरीके से आप रियल एस्टेट देख सकते हो, आप टैक्स सेक्टर को देख सकते हो, बैंकिंग को देख सकते हो। आपके दिमाग में जो भी आ रहा है सारे स्टॉक्स मार्केट में लिस्टेड है, बस यही है कि आप लोगों को उनको फाइंड करना है। तो मैं जाऊंगा उससे रिलेटेड ईटीएफ में। अब ईटीएफ में कुछ स्टॉक के बंडल्स होते हैं, जैसे मान लीजिए कि निफ्टी 50 आप लोग जाओ, एक इंडेक्स मान लो, उसका ईटीएफ भी अवेलेबल है। अब निफ्टी 50 जो नीच वाले हैं, जो वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, उसमें से वो ब्लू चिप स्टॉक को फाइंड करेंगे और देखेंगे कि भैया कौन सा ब्लू चिप स्टॉक मेरे लिए बेस्ट हो सकता है।
ठीक है, ये सारा कुछ करने के बाद ईटीएफ से सारे स्टॉक्स निकालने के बाद, जिसमें से आप लोगों को तीन से चार स्टॉक मिल ही जाएंगे, जिसमें आप लोगों को लगेगा कि हाँ ये मेरे अकॉर्डिंग बढ़िया निकल करके आ रहे हैं। दोस्तों ये बात मानो, हर टाइप का एडवाइज़र, चाहे मैं हूँ या फिर कोई भी एडवाइज़र हो, इसी स्ट्रैटेजी को फॉलो करता है। और आप लोगों को लगता है कि भैया क्या ही वो पढ़ के आया है, क्या ही वो करके आया है। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, एडवाइज़र्स के पास बहुत सारे नॉलेज होते हैं। बट दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अपने लिए भी ये कर सकते हैं और अपनी बड़े-बड़े फीसेस को बचा सकते हैं। बस यही है कि थोड़ी सी मेहनत आप लोगों को करनी पड़ेगी। अब ये सब कुछ करने के बाद आप लोगों के दिमाग में दो चीज़ें आएंगी कि मे बी आप लोगों को वो स्टॉक अच्छा लग रहा हो, इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो, मे बी आप लोगों को स्टॉक ही ना मिला हो। तो अब आप इससे क्या कर सकते हैं, एडवाइज़र के पास जाइए। अगर आपको कोई भी स्टॉक नहीं मिले तो आप किसी एडवाइज़र के पास जाइए, किसी यूट्यूब चैनल को फॉलो करते हो तो वहाँ पे जाकर के उनके पॉइंट ऑफ व्यू किसी पर्टिकुलर स्टॉक पे पूछिए या फिर देखिए उनके वीडियोस फाइंड कीजिए, तो आप लोगों को और क्लियरेंस आ पाएगी कि हाँ मुझे ये लगता है कि ये स्टॉक मेरे लिए मेरे portfolio के अकॉर्डिंग बेस्ट हो सकता है। अब दोस्तों आपने उन स्टॉक्स को फाइंड कर लिया, उसमें इन्वेस्टमेंट कर लिया। अब यहीं पे आपका काम खत्म नहीं हो जाता है। अब आप लोगों को उन कंपनीज की बैलेंस शीट को तो देख पाना मुश्किल होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि बैलेंस शीट काफ़ी बड़ी होती है और उसको पढ़ पाना मुश्किल होता है। तो आप क्या कर सकते हो कि उनकी मीटिंग्स को अटेंड कर सकते हो या फिर उनके द्वारा जो भी क्वार्टर में रिजल्ट आपके लिए कुछ सामने रखे जाते हैं उनको आप थोड़ा मोड़ा ट्रैक कर सकते हो, चीज़ों को पढ़ सकते हो, क्योंकि वो काफ़ी छोटी होती हैं और रेगुलर आप लोगों को मिलती रहती है। तो कंपनी के फ्यूचर प्लान्स के बारे में और सब कुछ के बारे में आप लोगों को लगभग जानकारी मिल जाती है। तो अगर आप लोगों ने थोड़ा बहुत research करा होगा तो आपको स्टॉक के बारे में पता चल पाएगा कि हाँ मेरा ये पर्टिकुलर स्टॉक आगे आने वाले समय में किस तरीके से परफॉर्म करने वाला है और मुझे कितने समय तक करना है, बाई इन डिप करना है, यानी कि नीचे गिरने पे और खरीदना है या फिर अगर ऊपर बढ़ता है तो मैं इसको सेल करूंगा। बाकी दोस्तों कुछ और चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो आप लोगों को ध्यान में रखनी है। मैं आपको बता दूं कि एक स्टडी के मुताबिक पता चला है कि लगभग 90% ऐसे लोग हैं जो काफ़ी अपने आप को तिगड़मबाज समझते हैं और फाइनेंशियल मार्केट के गुरु अपने आप को समझते हैं। उन सभी के साथ ही सर्वे किया गया है दोस्तों, और 90% लोग फेल हुए हैं स्टॉक को चूज करने में, क्योंकि उन्होंने जो स्टॉक को चूज किया है वो अंडर परफॉर्म्ड रहे हैं पिछले 15 सालों में। इवन 20 सालों तक का भी डेटा देखा गया है, वहां भी उनके जो स्टॉक्स चूज करे गए हैं वो अंडर परफॉर्म्ड रहे हैं। दोस्तों आपने काफ़ी इंटरेस्टिंग बात एक और सुनी होगी कि, कि एक प्रयोग किया गया जिसमें तीन बंदरों को रखा गया और एक जगह तीन लोगों को रखा गया जो काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल और काफ़ी ज़्यादा फंडामेंटल कंपनीज के बारे में research करते थे, ठीक है। लेकिन दोस्तों उन तीनों के द्वारा स्टॉक जो पिक किया गया, क्योंकि मंकी तो आपको पता ही है वो किस तरीके से रैंडमली उनके सामने कुछ स्टॉक ऐसे फेंक दिए जाएंगे, वो जो पर्चा उठा लेंगे वो उनका हो जाएगा। तो जिन्होंने उन तीन मंकीज ने जो स्टॉक को पिक किए दोस्तों वो ज़्यादा रिटर्न निकाल करके दिए एज कंपेयर टू those जिन्होंने <laughs> आप समझ ही गए होंगे, मुझे पूरा कंप्लीट करने की जरूरत नहीं है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही है। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोग इस वीडियो को दूसरों तक भी पहुंचाएंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगी। बाकी दोस्तों कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं जहाँ पर हम लोग इस तरह की छोटी छोटी वीडियोस बना करके आप लोगों के सामने आते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन में जाना चाहते हो, क्योंकि एफ एन ओ में मेरा उतना एक्सपीरियंस नहीं है, बट फिर भी मैं आप लोगों के सामने ये चैलेंज लेकर के आया हूँ, तो जाओ उस चैनल को सपोर्ट करो और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करो। नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।